हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, कल मैं अपने दोस्त से मिलने उसके घर गया था, तो उसने मुझे अपनी एक प्रॉब्लम बताई। उसने बताया कि उसका जो इन्वर्टर है वो बैटरी बैकअप कम दे रहा है और उसके पास एक बैटरी और पड़ी हुई है, तो क्या वो इसे इन्वर्टर की बैटरी के साथ कनेक्ट करके इन्वर्टर का बैकअप बढ़ा सकता है? मैंने बोला बिल्कुल कर सकता है, वाई नॉट। और मैंने फिर उसकी बैटरी का कनेक्शन कर दिया और अब उसके इन्वर्टर का बैकअप बढ़ गया है और वो अब खुश है। तो दोस्तों, मैंने सोचा क्यों ना इस टॉपिक के बारे में एक वीडियो बनाया जाए और आप लोगों को भी इसके बारे में नॉलेज दी जाए। तो दोस्तों, बैटरी कनेक्शन सीखने से पहले हमें थोड़ा बैटरीज के बारे में जान लेना भी ज़रूरी है। तो क्या होती है ये बैटरी? बैटरी एक केमिकल डिवाइस है जो अपने अंदर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करके रखती है केमिकल के फॉर्म में, और फिर इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन के द्वारा ये केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट करती है और हमें डायरेक्ट करंट प्राप्त होती है। बैटरी सेल्स से मिलकर बनी होती है और इन सेल्स के अंदर ही ये सारी इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन होती हैं। एक नॉर्मल 12 वोल्ट की बैटरी के अंदर 6 सेल देखने को मिलते हैं। ये सारे सेल आपस में सीरीज में कनेक्टेड रहते हैं और इन सारे सेल्स के आउटपुट हमें दो टर्मिनल में देखने को मिलते हैं, जिन्हें हम पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल बोलते हैं। नॉर्मली जो बैटरी हम कार में, बस में या अपने घर के इन्वर्टर में देखते हैं वो 6 सेल से मिलकर बनी होती है और प्रत्येक सेल 2 वोल्ट का होता है और सारे सेल सीरीज में एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं, जिससे एक कंप्लीट 12 वोल्ट की बैटरी बनती है। चलिए अब हम अपने टॉपिक में आते हैं और आगे कनेक्शंस को समझते हैं। तो बैटरीज को हम दो तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं, पहला सीरीज और दूसरा पैरेलल। तो आइए सबसे पहले सीरीज कनेक्शन देख लेते हैं। मान लीजिए ये दो बैटरीज हैं जिन्हें हमें सीरीज में कनेक्ट करना है और मान लीजिए दोनों batteries 12 volt 100 ampere hour की है, तो हम कुछ इस तरीके से सीरीज में कनेक्शन करते हैं। तो सबसे पहले एक बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल और दूसरे बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल आपस में वायर से कनेक्ट करते हैं, यानी कि शॉर्ट कर देते हैं। अब जो बचे हुए दो टर्मिनल हैं उनमें से एक को हम आउटपुट पॉजिटिव टर्मिनल बना देते हैं और दूसरे को आउटपुट नेगेटिव टर्मिनल, और हम फिर इन्हीं से आउटपुट लेते हैं। अगर हम 12-12 वोल्ट की बैटरी को आपस में सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं तो आउटपुट में हमें 24 वोल्ट 100 एम्पियर आवर मिलता है। एम्पियर आवर सेम रहता है। तो दोस्तों, बैटरीज के सीरीज कनेक्शन का एप्लीकेशन हमें कहाँ देखने को मिलता है? जो बड़े-बड़े ट्रक्स होते हैं जिनमें 24 वोल्ट की सप्लाई चाहिए होती है, वहाँ हमें बैटरी के इस टाइप का कनेक्शन देखने को मिलता है। कुछ इन्वर्टर 24 वोल्ट में काम करते हैं तो वहाँ हम बैटरी को आपस में इस टाइप के कनेक्शन से कनेक्ट करते हैं। और दोस्तों, अगर हमें 36 वोल्ट की या 48 वोल्ट की या उससे भी अधिक वोल्ट की डीसी सप्लाई की ज़रूरत है तो हम दो से ज़्यादा बैटरीज को कनेक्ट करके ये वोल्टेज हासिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं Parallel कनेक्शन की। तो दोस्तों, Parallel कनेक्शन में दोनों बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल को आपस में जोड़ दिया जाता है, यानी कि पॉजिटिव से पॉजिटिव और नेगेटिव से नेगेटिव टर्मिनल।
और इन वायर से एक आउटपुट निकाल दी जाती है जिसे हम आउटपुट नेगेटिव और आउटपुट पॉजिटिव टर्मिनल की तरह यूज़ करते हैं। अगर हम 12-12 वोल्ट की दो बैटरीज को आपस में कनेक्ट करते हैं तो हमें आउटपुट में 12 वोल्ट और 200 एम्पियर आवर प्राप्त होता है। वोल्टेज सेम रहेगी, एम्पियर आवर दोगुना हो जाएगा। जहाँ भी हमें बैटरी की वोल्टेज सेम चाहिए लेकिन कैपेसिटी ज़्यादा चाहिए, वहाँ पर हम कुछ इस तरह के कनेक्शन करते हैं। तो दोस्तों ये रहा मेरी तरफ से एक छोटा सा प्रयास आपको बैटरी कनेक्शन समझाने का। बाकी अगर कुछ क्वेश्चन है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करके आप मुझे बता सकते हैं, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, उस लाल बटन में इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा, प्रेस कर दो उसको और बने रहो मेरे चैनल के साथ में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
To change your.